इस वीडियो में देखने वादे हैं कि हम एक मारियो गेम कैसे बना सकते हैं आप देख सकते हैं उपर से कोईन आ रहा है जैसी वो मारियो से कॉलाइड करता है तो कोईन डिसपीर हो जाता है अपिर अगर नीचे भी गिरता है तो वो फिर से दोबारा रेंडम बोजीशन से नीचे आता है अगली वीडियो में हुए देखेंगे कि हम इसमें पॉइंट कैसे हैट कर सकते हैं और केम बत कैसे कर सकते हैं लेकिन आज वीडियो के में के वलम इतना ही देखेंगे तो चलिए start करते हैं सबसे पहले आप इस अपसाइड पर आ रहे हैं जिसका नाम है app.sankeboy.com एप करने के बाद create new app मैं दे रहा हूं Mario game 2 पहले मैंने पहले ही बना रखा है और यह screen load हो रही है अपकी और जैसे screen load हो ही कि हम आप बनाना स्टार्ट करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले drawing and animation में क्लिक करने के बाद हम एक Converse करेंगे Converse की hide कर देंगे हम fill parent और width भी करतेंगे fill parent और screen one पर क्लिक करने के बाद इसे responsive कर देंगे fixed की जगा हम इसे कर देंगे responsive कि किसी का font शुटा हो या बढ़ा हो तो उसके अनुसारी अपने आपी adjust कर ले Converse one पर क्लिक करेंगे और Converse one के अंदर हम drag and drop करेंगे एक image spread जो कि हमारा coin है ओपर से नीचे की तरफ fall करेगा और दूसरा एक और image spread जो कि Mario है अब हम इन दोनों की photo upload कर देंगे तो सब्सक्राइब मैं Mario की picture upload कर देता हूं नीचे हमारा Mario खड़ा रहेगा Mario image spread पर क्लिक करने के बाद हम जाएगे picture pen और यहां से upload करेंगे file और यह चीज़ करेंगे यहां पर भी आपने save कर रखेंगे और यह अपनी Mario की photo मैंने यहां से पर रखेंगे मैं इसे upload कर दूँगा और upload होने के बाद हम यहां पर एक picture दिखाई देगी यह upload हो रहा है इस टाम और यह upload हो चुगी यह picture यह picture भी थोड़ी बड़ी है इस लिए हम इसे थोड़ा चूटा करना होगा या कैसे change करना होगा हो हम block section में करेंगे अब हम coin की image upload कर देते हैं और हम इसे upload कर देते हैं thankable thankable की image में और इसका size में बड़ा चूटा करेंगे block section में और हमें जो last चीश चाहिए designer section में वह चाहिए एक clock user interface में जाने के बाद तो हमें sensor फिर क्लिक करेंगे हम sensor spin और एक clock को drag and drop कर देंगे एक तीन चीश है हमें चाहिए designer section में सुरी चाहिए एक convert एक 2 image sprite और एक clock अब हम block section में चलते हैं तो सबसे पहले हम screen 1 पर क्लिक करते हैं और यहां से ले देते हैं हम screen1.initialize image sprite 2 है हमारे पास image sprite 2 और image sprite 1 इसे हम designer section में जाके rename कर देते हैं जो image sprite 2 है वो है Mario image sprite 2 Mario कर देते हैं इसे image sprite 1 है वो है coin तो इसका rename कर कर देते हैं image sprite coin और ओके पर क्लिक कर देते हैं फिर तुबारह से हम चलते हैं इसके blocks partner when screen1 initialize तो हमें अपने इंग्मारियों के width or height चेंज कर ली है कि यह भी बहुत बढ़ा है तो हम कर देते हैं set image mario. पहले हम width को चेंज कर लेते हैं उसके बाद height को चेंज करेंगे image sprite mario.width2 और हम चलते हैं mat section में यहां से हम लेंगे एक multiply का sign multiply का sign multiply का sign लेने के बाद हम इसे यहां पर drop कर देंगे और converse 1 पर जाने के बाद converse 1 की width ले देंगे converse 1.width और math में जाने के बाद हम दुबारा से 0 देंगे और इसे कर देंगे हम 0.1 यान की 10% और दुबारा से हम इसकी height set करेंगे मैं इसे copy paste कर रहा हूँ आप चाहे तो दुबारा से click करके भी ले सकते हैं अब की बार मैं coin की image set कर देता हूँ converse 1.width into 0.1 अगर आप 10% coin की width रखना चाहते हैं तो इसे 0.1 ही रहने दीजिएगा लेकिन मैं 5% कर रहा हूँ क्योंकि वह जादा बैटर लगेगा coin ज्यादा बढ़ा होगा जोड़ा होगा तो अच्छा नहीं लगेगा अब हम Mario की height set करेंगे मैं इसे copy paste कर रहा हूँ ctrl c ctrl v करके .height to अब हम यह height इसकी set करनी है तो उसके लिए Converse 1.width की जगह हम लेंगे Converse 1.height Converse 1.height क्लिप करने के बाद हम यहां से लेंगे Converse 1.height जिसे हम drag and drop कर देंगे यहां पर अब फिर उसी तरह इसे copy paste करेंगे हम दुबारा से duplicate करेंगे हम इसे अब की बार हम coin की height set करेंगे Converse 1.height Converse 1 into 0.1 मैं अपने Mario को थोड़ा रखना चाहता हूं तो उसे मैं इसे 0.1 की जगह 0.2 करता हूं मतलब 20% जितनी Converse की height होई गी 20% Mario की height होई गी अब मैं क्या करोगा कि मैं चाहता हूं जब कोई स्क्रीन पे टच करें तो हमारा Mario मूव हो अपने Mario को मूव करने के लिए अब इसमें थोड़ी से चीज़े add करूंगा तो उसके लिए हम ले लेए whenconverse1.touchd whenconverse1.touched whenconverse1.touched इसे अब री अशरय लेनी set imagePrizeMario.x2 setImageSprizeMario.x2 SetImageSprizeMario.x2 पर थोड़ी देर अपने माउस को रखेंगे और यहांसे लेंगे गेट एकस अब मैं एक कोईन को मूव कराने के लिए यानि उपर से रीचे गिराने के लिए त्रिंकेबल में लिखना त्रिंकेबल में मैं ब्लोक्स पार्ट में कुछ चीज़ें एड करूँगा लेकिन इसे हम ब्लोक्स में करने की जगा सीधा ही हम इसे हम डिजाइनर सेक्षिन में भी कर सकते हैं तो डिजाइनर सेक्षिन पर मैं इस टूटोरियल में डिजाइनर सेक्षिन का यूज कर रहा हूं कोईन को मूव करने के लिए कि इसे कोई करने के बाद को क्लिक करना है और यहां से हेडिन कर देनी है मैंने यहां पर माइनस नाइंटी क्यों किया अगर यह कोई है हमारा अगर हो इसे चीने करते हैं अगर आप करना चाहें तो और इसकी speed में कर देता हूँ 10 आप इसे change कर सकते हैं डिफरेंट लेवल बिना सकते हैं वह हम अग्रे टूटोरियस में देखेंगे और बस designer section में केबल इतना ही इसकी मदद से हमारा coin उपर से नीचे गिरेगा अब जब coin नीचे गिर जाए जब coin हमारा नीचे गिर जाए हमारी उसे touch हो जाए तो मैं चाहता हूँ कि वह उपर से दुबारा से गिरे और random किसी जगा से गिरे तो उसके लिए मैं थंकेबल मैं फिर से block spot में कुछ चीज़े add करूँगा यहां से मैं ले लेता हूँ मैं चीज़े add करूँगा सबसे पहले when imagespread.coin.edge reached edge reached हम यहां से लेंगे थंकेबल में edge का मतलब होता है कोई भी last part मतलब edge यह भी एक edge है जहां पर मेरा मांद इस side नीचे बिलकुल जा रहा है वह भी एक edge है इस side वाला भी एक edge है हर corner एक edge बना जाता है क्योंकि हमारा coin उपर से नीचे बीड़ रहा है तो इस case में edge सिर्फ यह होगा जब edge को reach करेगा हमारा point तो हम उसे दुबारा से उपर लेके जाएंगे जब यह नीचे की तरफ आके टक्रा गया हम इसे दुबारा से उपर ले जाना पड़ेगा तो हम यहां से लेजेंगे set image spread coin.x और y दोनों को ही set करना पड़ेगा set image spread coin.x2 यह रुग्या बीच में set image spread coin.x2 इसके लिए है तो यह randomly कहीं से भी start हो जाता है तो उसके लिए हमें math को click करके लेना पड़ेगा random integer from random integer from 0 to 0 से कहां तक जा सकती है x x मतलब यह वाला part जो आप देख सकते है x मतलब यह वाला part जहां जिस तरफ में mouse दिला रहा हूं और y मतलब उपर से नीचे तो इस टेम में x को set करूँगा 0 to जो 0 होगा हमारा इस side होगा maximum कहां तक जा सकता है 0 से 0 से जितना बड़ा मेरा यहां से मिले रहा हूं converse1.width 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 यहां से दुबारा से भीजना पड़ेगा उसके लिए मैं इसे duplicate कर रहा हूं और यहां पर x कर देता हूं और इस बार हमें random integer नहीं चाहिए क्योंकि वह तो x में उपर decide हो जाएगा वह तो x decide करेगा उपर से नीचे जब आएगा तो x में में वह कहां पर आएगा वह तो x से decide होगा लेकिन y में उसे दुबारा से पर भीजना पड़ेगा तो y में मैं ले लेता हूं और math में जाके एक 0 0 मतलब सबसे उपर उमीद है कि यह काम करेगा और उसके बाद हम चाहते हैं जब हमारा मारियो जब हमारा मारियो कोलाइट करे कोईन से तो कोईन नीचे ना गिरे वह सिदा ही फिर से उपर चला जाए तो उसके लिए हम लेंगे when image spread coin dot collided with और इस यहां पर ड्रॉप करेंगे when image spread coin dot collided with और फिर से X और वाइस की हम set करा देंगे इन दो दो को duplicate करूंगा यह तुबहरा से वह duplicate हो गया इस पार फाइब वह duplicate करूंगा मैं और इसे आप ड्रॉप करतूंगा और उम्हीर है कि यह अप काम करना चाहिए इसे test करके देखते हैं इसे download कर रहा हूँ और यह स्टार्ट हो रही है वाली APK5 वो नहीं वो उपर से नीचे की तरफ फूल कर रहा है तो चलिए Saber देखते हैं गेम ने काम पर error कर देखते हैं यहां पर हमें दो errors दिखाए दे रही है एक तो मारे थुटा बीच में आ रहा है और हमारा coin नहीं दिखाए दे रहा है चलिए इसे solve करते हैं तो मारे को सबसे पहले coin को दिखाने के लिए हम करते हैं imageSpriteCoin पर click win screen1.initialize तो हमें अपने coin का xset करना पड़ेगा set imageSpriteCoin.x2 जहां से हम x2 ले लेते हैं और इसे यहां पर हम drop कर देते हैं और इसको हम करते हैं मैक में जाने के बाद plus लेते हैं और हम इसे यहां पर track & drop कर देते हैं और एक zero लेते हैं यहां पर drop करते हैं और imageSpriteCoin.height हम लेंगे 0 plus imageSpriteCoin.height और हम इसे लेके drag and drop करेंगे और इसे हम यहाँ पर drop कर देंगे इसी तरह इसे हम अपने मारियो को थोड़ा नीचे करना चाहते हैं उसके लिए हम इसे duplicate कर लेते हैं और imageSpriteCoin की जगा कर देते हैं imageSpriteMario X की जगा कर देते हैं Y और इसकी जगा हम करेंगे इसे delete कर देते हैं बाकि जो blocks है जिनकी जरूरत नहीं है हमें और हम इसे ले लेते हैं Converse1.height Converse1.height और हम इसे drag & drop कर देते हैं यहां पर चलिए इसे दुबार से test करके देखते हैं उमीद है इस पार यह काम करेगा यह टाउन्डोड हो चुका है चलिए इसे test करके देखते हैं और हमारी और हमारा नीचे हो चुका है लेकिन coin अभी भी नहीं आया है देखते हैं यहां इसे दुबार से try करते हैं कि coin इस परस नीचे क्यों नहीं आ रहा क्योंकि हमने यहां पर एक गलतिया रखिया है मैंने यहां पर कर रहा है image spread coin.width to convert 1.width into 0 हो गया तो वह दिखाई ही नहीं देगा तो हम इसे 10% कर देते हैं 0.1 कर देते हैं तो अपकी बार इस वज़े से दिखाई नहीं दे रहा था पिछली बार मैंने 0 कर रहा था इसे इसे मैं save करता हूं और दुबार से test करता हूं तो इस बार हमारा coin भी है हमारा Mario भी है बिल्कुल सही तरीके से हमारा game काम कर रहा है मैं इसे आपके सामने चला देता हूं आप जब आप initially से start करेंगे तो आप Mario नहीं दिखाई देगा लेकिन जब आप screen पर click करेंगे तो आप Mario आ जाएगा जैसे यह जैसे normal game हमारा काम करना चाहिए यह बिल्कुल इसी तरीके से काम कर रहा है और इसे अपकी AI फाइल मैं आपको description में दे दूगा अगर आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को subscribe चरूर कर लिजिए मैं आपके लिए ऐसी ऐसी ही और इससे भी अच्छी वीडियो बनाता रहूंगा उमीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगे अगर पसंद आई होगे लाइक जबी करते जीए कमेंट करना ना बोलें कि आपको कैसी लगी वीडियो तो थैंक्यू इस वीडियो बर देखने के लिए